इंडिया के प्राइवेट बैंकिंग स्पेस के one of the most under valued bank की अगर मैं बात करूँ, जिसका नाम है FEDERAL BANK, इस बैंक की खासियत इस क्वार्टर के अंदर क्या थी क्यू थ्री के अंदर कि आप हैरान हो जाए, कंपनी ने पहली बार एक हजार करोड़ का प्रॉफिट जो है एक क्वार्टर के अंदर दिखाया है। इससे इतना आइडिया लग चुका है कि कंपनी का इस साल का जो प्रॉफिट है पूरे साल का वो चार हजार करोड़ का पार हो जाएगा। बहुत कमेंडेबल पोजीशन है बैंकिंग सेक्टर के अंदर इतना स्टेबल बैंक पकड़ना जो कि अपने एडवांसेस और डिपॉजिट्स के अंदर क्वार्टर कंपेयर अगर आप चेक करेंगे पूरे साल का तो 20 परसेंट अठारह परसेंट से ग्रो होता हुआ दिखाई दे रहा है इनका बिजनेस। यहाँ पे कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है इस क्वार्टर के अराउंड 25 परसेंट की हुई है। ये एक ऐसा बैंक है जो इतने स्टेबल माहौल के अंदर अपने आप को बड़ी बड़ी छलांगे नहीं दिखाता किसी भी क्वार्टर के अंदर। ये एक ऐसा बैंक है कि आपको 18 से 20 परसेंट की ग्रोथ दिखा के डिपॉजिट्स और एडवांसेस के अंदर अपने आप को धीरे धीरे करके बढ़ा रहा है। बैंकिंग सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे ना आपको ज्यादा ग्रोथ दिखा के आगे जाके उसकी प्रोविजनिंग मार के अपने इन्वेस्टर कम्युनिटी को पागल बनाने वाली बात होती है। ये काफी बैंक्स ने पास्ट में किया, अभी भी कुछ बैंक्स कर रहे हैं जिनके नाम नहीं ले सकता मैं, लेकिन एक ऐसा बैंक आपको अगर ध्यान में आए जो कि स्टेबली अपने आप को प्रॉफिटेबिलिटी के अंदर लेके जा रहा है, कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर भी अच्छी खासी ग्रोथ है 25 परसेंट की, प्लस कंपनी ने एक ऐसा लैंडस्केप पकड़ा है फिनटेक स्पेस के अंदर जहाँ पे कंपनी का एक डोमिनेंट मार्केट शेयर है कि जितने भी छोटे-छोटे फिनटेक्स हैं उनके साथ कंपनी ने जुड़ के अपना आर्किटेक्चर जो बैंकिंग का है वो दिया है। कहानी इसमें क्या है कि जितने भी फिनटेक स्टार्टअप्स हैं जो कि फेमस नाम्स हैं, उनका अगर आपको सेविंग्स बैंक अकाउंट खोलना है, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी एडवांस आपकी सर्विसेज हैं फिनटेक स्पेस के अंदर, तो उसके पीछे का जो बैंकिंग प्रोवाइडर है वो FEDERAL BANK आज की डेट में एक डोमिनेंट पोजीशन लेके बैठा हुआ है। कंपनी की लेटेस्ट प्रेजेंटेशन आप खोल के चेक करना किस किस फिनटेक के साथ ये कंपनी जुड़ी हुई है। यहाँ पे क्या कंपनी को फायदा मिल रहा है कि फेस ऑफ it पे वो फिनटेक है जो कि आपको क्रेडिट कार्ड दे रहा है, आपको पर्सनल लोन्स दे रहा है, आपका बैंक में खाता खोल रहा है, लेकिन उसके पीछे का पूरा बैकएंड आर्किटेक्चर जो है वो सिर्फ FEDERAL BANK के पास है।
ये स्टोरी क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है? क्योंकि कंपनी ने अपने रिटेल बुक के ऊपर जो फोकस किया है वो इतना दमदार मेरे को दिखाई दिया पिछले कुछ क्वार्टर से। इस कंपनी को पिछले डेढ़ साल से नोटिस कर रहा हूँ, ग्रोथ की ट्रेजेक्टरी हर क्वार्टर के अंदर दिखाई दे रही है और शेयर प्राइस के अंदर भी 10-20 रुपए की मूवमेंट है प्लस साइड में। ऐसी चीजों पे आपको इसलिए नजर देनी चाहिए कि कंपनी आज की डेट में अपने आप को टेक्नोलॉजी फ्रंट पे कैसे आगे रख रही है। कंपनी ने यह दिमाग लगाया कि हमारे पास इतना खर्चा करने के लिए पैसा नहीं है, लेकिन आज हम अगर फिनटेक स्पेस के अंदर सारे लीडर्स के साथ जुड़ जाए और पीछे का पूरा बैकएंड काम करना शुरू कर दे तो एंड कस्टमर चाहे उसके पास ही हो, उस फिनटेक कंपनी के पास, लेकिन पीछे का पूरा का पूरा आपका बैकएंड ऑपरेशन FEDERAL BANK के पास आएगा। ये एक स्टोरी हुई। दूसरी स्टोरी क्या है इस कंपनी की कि ये साउथ की लीडरशिप पोजीशन रखता है प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर के अंदर। वहाँ पे आपका गोल्ड लोन पोर्टफोलियो जो होता है वो इतना बड़ा स्केल है इस कंपनी का कि आप इसकी बुक्स को चेक करें कि कंपनी ने अपने एडवांसेस का ब्रेकडाउन जो दिया हुआ है वो कैसा दिया हुआ है। साउथ की मार्केट फेमस ही अपने गोल्ड लोन्स के लिए है और इस कंपनी का भी गोल्ड लोन पोर्टफोलियो बहुत बढ़िया है। गोल्ड लोन्स एक ऐसा सेक्टर है लोन सेगमेंट के अंदर जहाँ पे पहली बात तो आपको सिक्योर्ड लोन्स मिलते हैं, दूसरी बात ये एक ऐसी सिक्योरिटी है जिसकी वैल्यू में डेप्रिसिएशन कभी नहीं होना। तो one of the most safest sector on entire loan industry आपके गोल्ड लोन्स आते हैं। इस कंपनी ने उसके अंदर भी एक बहुत बड़ा अपना शेयर खड़ा करा हुआ है। मैं इस बैंक को पिछले कुछ सालों से नोटिस कर रहा हूं कि ये धीरे धीरे करके प्रॉफिटेबिलिटी पे तो लेके आ रहा है, लेकिन ये कोई छक्के चौके नहीं मार रहा कि बहुत 30-40% की ग्रोथ दिखाता हो हर क्वार्टर में। ऐसे बैंक्स जो 15-20% से ग्रो हो रहे हों उनको आप हिस्ट्री में चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि एचडीएफसी भी इस लेवल पे ग्रो होता था और कंसिस्टेंटली हर क्वार्टर 15-20% का आपको अपसाइड दिखाता था अपनी प्रॉफिटेबिलिटी के अंदर। आपको एचडीएफसी बनने के लिए एचडीएफसी जैसी कंपनीज जो कि पास्ट का अगर चेक करके बताएँ तो आपको वैसी कंपनीज ढूंढनी चाहिए। ये मेरा माइंडसेट है कि एचडीएफसी जहाँ पे खड़ा हुआ है उसके आसपास भी अगर कोई कंपनी आनी चाहिए फ्यूचर के अंदर, उन पे आइडेंटिफिकेशन करने में टाइम जरूर लगेगा और बहुत कंपनी पागल भी बनाएँगी, लेकिन आपको वही अच्छी कंपनी पकड़नी है जो कि फ्यूचर के अंदर एक कमांडिंग पोजीशन रख सकती है, जैसे एचडीएफसी ने रखी हो। ये फोकस करें, मजा आ जाएगा शेयर बाजार में काम करके। Thank you.